नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
शिल्पा शेट्टी ने हाल ही में बताया कि उनकी मां की प्रेगनेंसी आसान नहीं थी। शिल्पा की मां को ये सलाह दी गई थी कि वो ये बच्चा गिरा दे। ऐसा इसलिए क्योंकि शिल्पा ने ये भी कहा कि यही वजह है कि वो खुद को सर्वाइवर मानती है और उन्हें इस बात का एहसास भी है कि जिंदगी में उनका कोई खास मकसद है जिसे उन्हें पूरा करना है। शिल्पा ने एक इंटरव्यू में बातचीत के दौरान बताया कि वो जब पैदा हुई थी तब उनकी सांसें कम चल रही थी। उन्होंने ये भी कहा कि डिलीवरी से पहले लगातार उनकी मां को तेज ब्लीडिंग हो रही थी। इस वजह से उनकी मां और डॉक्टर्स को ये डर था कि कहीं वो ये बच्चा खो न दे। इससे पहले भी प्रेगनेंसी में उन्हें काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। प्रेगनेंसी के दौरान कई बार डॉक्टर्स ने शिल्पा की मां को अबॉर्शन कराने की सलाह भी दी क्योंकि उन्हें मिसकैरेज का डर था। शिल्पा ने आगे कहा कि उन्हें इस बात का एहसास है कि जिंदगी में उनका कोई खास मकसद है और फिल्में उनके लिए जिंदगी का सिर्फ एक हिस्सा है। शिल्पा ने कहा कि वो और लोगों की जिंदगी में भी बदलाव लाना चाहती है। शिल्पा ने कहा कि यही वजह है कि वो अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर लगातार योग और मेडिटेशन से रिलेटेड कंटेंट शेयर करती है ताकि और लोग भी उनसे कुछ सीख सकें। जल्दी शिल्पा शेट्टी फिल्म सुखी में दिखेगी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।